Okay dear students, so आज का जो हमारा लेक्चर है Post-Rn first semester, BSN third semester और सब्जेक्ट हमारे साथ health assessment है, unit number eight assessment of digestive system. Digestive system के असेसमेंट के हवाले से हम बात करेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। आज के लेक्चर के जो ऑब्जेक्टिव है जिसको आज हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे, इसको पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हम सिग्निफिकेंस ऑफ digestive system पर बात करेंगे कि digestive system की जो सिग्निफिकेंस है, जो अहमियत है, जो इम्पोर्टेंस है, इस पर हम डिटेल के साथ बात करेंगे, इस पर हम रोशनी डालेंगे। इसके साथ साथ फिर हम digestive system के जो स्ट्रक्चर है, मतलब जो एनाटमी है और जो फिजियोलॉजी है, उसको थोड़ा सा रिव्यू देंगे, उस पर हम थोड़ी सी नज़रसानी करेंगे कि digestive system के फंक्शंस क्या होते हैं और digestive system जो है किन किन पार्ट से, किस किन किन ऑर्गन से मिलकर बनी है, ठीक है। इसके बाद फिर हम गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम की हमारे साथ जो फिजिकल असेसमेंट है उसको हम डिस्कस करेंगे कि गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम जो है इसको हम कैसे फिजिकली इसकी हम असेसमेंट करते हैं, तो उन टेक्निक्स को हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
बने। जी सर।
इसके अलावा assessment technique of performing abdominal assessment, abdominal assessment के लिए जितने भी असेसमेंट टेक्निक्स होते हैं तो उस पर हम थोड़ी सी रोशनी डालेंगे और इसके साथ साथ nursing diagnosis and management of gastrointestinal problem, जितने भी हमारे साथ गैस्ट्रो इंटेस्टिनल प्रॉब्लम है उसको कैसे हम मैनेज कर सकते हैं, उन प्रॉब्लम्स को कैसे हम डायग्नोज कर सकते हैं, तो उसके लिए जितने भी nursing प्रोटोकॉल्स होते हैं तो उस पर हम आज के लेक्चर में क्या करेंगे, रोशनी डालेंगे, ठीक है।
जी सर।
सबसे सबसे पहले बात करते हैं digestive system की। What is digestive system? Digestive system किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन आप सब स्टूडेंट्स को आनी चाहिए आनी चाहिए।
जी।
The system of organs responsible for getting food into and out of the body and for making use of food to keep the body healthy is called digestive system. Digestive system जो है ये हमारे बॉडी में एक ऐसा सिस्टम है जो कि बहुत सारे ऑर्गन्स पर मुश्तमिल होता है। बहुत सारे ऑर्गन मिलकर इस सिस्टम को क्या करती है, बनाती है, कंप्लीट करती है। Digestive system का जो मेन फंक्शन होता है वो ये होता है कि इसी digestive system के ज़रिए हम क्या करते हैं, फूड को इनगल्फ करते हैं, फूड को इनटेक करते हैं, ठीक है। और इसी तरह से यही फूड फिर हमारे माउथ के ज़रिए जाती है फेरिंग्स में, फेरिंग्स से जाती है एसोफेगस में, एसोफेगस से जाती है स्टमक में, स्टमक में जाने के बाद इसकी तोड़ फोड़ शुरू हो जाती है, तोड़ थोड़ी सी तोड़ फोड़ इसकी स्टमक में हो जाती है with the help of gastric gastric acid which is hydrochloric acid. फिर जब इसमें स्टमक में इसकी ब्रेकडाउन हो जाती है तो स्टमक से फिर ये आगे जाती है with the help of peristaltic movement, तो ये आगे जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ। स्मॉल इंटेस्टाइन में जब एंटर होती है तो पाइलोरस के ज़रिए ये स्टमक से बाहर निकलकर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाती है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद फिर इसकी क्या होती है, मज़ीद तोड़-फोड़ होती है, इससे मुख्तलिफ़ किस्म के न्यूट्रिएंट जो है वो क्या होते हैं, एब्जॉर्ब होते हैं। और फिर इसी तरह से स्मॉल इंटेस्टाइन सेगमेंट को क्रॉस करते हुए ड्यूडिनम, जीजिनम और आखिर में जो हमारे साथ इलियम पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का, उसको क्रॉस करते हुए ये जाती है लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन में जाने के बाद इसकी मज़ीद क्या होती है, इसकी मज़ीद ब्रेकडाउन होती है, इससे मज़ीद एब्जॉर्प्शन होती है न्यूट्रिएंट वगैरह, और फिर इसकी जो वेस्ट मटेरियल होता है तो ये फिर इसी लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू आगे जाते जाते पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के ज़रिए आगे जाते जाते रेक्टम तक पहुंच जाती है और फिर रेक्टम से एनस के ज़रिए बॉडी से क्या हो जाती है, एलिमिनेट हो जाती है। तो ये जो पूरा सिस्टम है, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, digestive system कहते हैं। और इसका मेन फंक्शन यही होता है कि जो चीज़ हम इनगल्फ करते हैं, इनटेक करते हैं, उसकी तोड़ फोड़ करके उससे एनर्जी हासिल करके हमारी बॉडी को क्या करती है, हेल्दी रखती है। तो इस पूरे सिस्टम को हम क्या कहते हैं, digestive system कहते हैं, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पर digestive system की अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो मतलब ये जिन जिन चीज़ों से बनी है, तो digestive system में आपके साथ जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक है, तो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक में आपके पास सिक्स ऑर्गन्स आते हैं, ठीक है, सिक्स ट्रैक आते हैं। सबसे पहला जो ट्रैक है उसको हम क्या कहते हैं, माउथ कहते हैं। माउथ के ज़रिए आप फूड को इनटेक करते हैं। माउथ के बाद जब आप उसको स्वालो करते हैं तो ये आपके फेरिंग्स में जाती है। फेरिंग्स को क्रॉस करते हुए ये एसोफेगस तक जाती है। एसोफेगस से फिर आगे जाती है ये आपके स्टमक में। स्टमक में पहुंचने के बाद फिर स्टमक से ये आगे जाती है पाइलोरस रिंग के ज़रिए ये गुजरती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में इंटर होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन को क्रॉस करते हुए ये फिर आती है आपके लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो ये आपका पूरा जो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक है ये इस पूरे छः कंपोनेंट से मिलकर बना है, ठीक है। इसी तरह से इसके साथ जो एक्सेसरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, मतलब जो कि इस पूरे फंक्शंस को परफॉर्म करने में मदद देती है, सपोर्ट देती है, तो माउथ में हमारे साथ जो एक्सेसरी स्ट्रक्चर होते हैं वो क्या होते हैं, टीथ्स होते हैं, हमारे जो दांत।
जो कि क्या करती है, फूड मॉलिक्यूल की तोड़ फोड़ करती है। इसी तरह से टंग जो है ये हम जो फूड हम ले रहे होते हैं तो उसको नरम करने के लिए जो है आ, क्या करती है, सलाइवा प्रोड्यूस करती है, जो कि क्या करती है, उसको नरम करती है फूड को, ठीक है, उसको तोड़ने में आसानी होती है और उसको फिर इनगल्फ करने में हमें मदद देती है। सलाइवरी ग्लैंड्स हो गए जो कि सलाइवा को प्रोड्यूस करती है। फिर लिवर आ जाता है, लिवर क्या करता है, ये गैस्ट्रिक एसिड को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अच्छा लिवर आ जाता है, ठीक है, सॉरी हाँ लिवर जो है ये क्या करता है, यहाँ पर इस लिवर में जो है हमारे साथ एक गाल ब्लेडर होता है जो कि क्या करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिवर में बिल्कुल लिवर के साथ ही मौजूद है गाल ब्लेडर। तो ये क्या करता है, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड को प्रोड्यूस करता है जिसको हम गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। तो लिवर के ज़रिए गैस्ट्रिक जूस जो है ये रिलीज़ होती है, जो कि फूड पार्टिकल पर स्टमक में जो फूड पार्टिकल्स आए होते हैं उस पर गिरती है और उस फूड पार्टिकल्स को क्या करती है, उसको फ़िल्टर भी करती है, उसमें जो फॉरेन पार्टिकल्स आते आए हुए होते हैं उसको क्या करती है, ख़त्म भी करती है और इसके साथ साथ जो फूड पार्टिकल होते हैं उसके तोड़ फोड़ करती है। फिर इसके बाद गाल ब्लेडर आता है, ठीक है। इसी तरह से पेनक्रियाज आते हैं, पेनक्रियाज क्या करती है, ये पेनक्रियाटिक जूस को क्या करती है, सिक्रीट करती है। तो ये क्या है, ये आपके पास एक्सेसरी स्ट्रक्चर है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर कंबाइन होकर क्या बनाती है, digestive system को बनाती है। क्लियर है?
जी सर।
वेरी गुड। अच्छा जी, मज़ीद आगे बढ़ते हैं। Anatomy of the digestive system. Digestive system की अगर हम एनाटमी की बात करें, ठीक है, तो एनाटमी से मुराद ये है कि पूरे digestive system जो है ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना है, ठीक है। तो इसको हम सबसे पहले अब डिस्कस करेंगे। तो आपको अगर याद हो तो मैंने आपको क्वाड्रेंट के हवाले से बताया था कि अगर आप अपनी बॉडी के जो क्वाड्रेंट है इसको क्या कर ले, याद कर ले, तो आपके लिए इजी होगा मुख्तलिफ ऑर्गन्स को आइडेंटिफाई करने में, ठीक है। आपके पास ये क्या है, ये आपके पास लेफ़्ट क्वाड्रेंट होता है, ये आपके पास राइट क्वाड्रेंट होता है, ये आ, ये सॉरी ये लेफ़्ट अपर क्वाड्रेंट है, ये राइट अपर क्वाड्रेंट है, ये आ, ये आपके पास राइट लोअर क्वाड्रेंट है और ये आपके पास लेफ़्ट लोअर क्वाड्रेंट है, ठीक है। तो इनमें मुख्तलिफ ऑर्गन जो है मौजूद होते हैं। अगर राइट अपर क्वाड्रेंट को आप देखें, मैं थोड़ा सा जूम करके इसको आप स्टूडेंट्स के साथ जो है थोड़ा सा इसको मैं डिस्कस करना चाहूँगा। सो राइट अपर क्वाड्रेंट में क्या क्या ऑर्गन्स पाए जाते हैं इसको देखें। सबसे पहले लिवर आता है, ठीक है, राइट अपर क्वाड्रेंट में होता है, गाल ब्लैडर होता है, ड्यूडिनम आता है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पोर्शन है, हेड ऑफ द पेनक्रियाज आती है, ठीक है, राइट किडनी आती है और right right kidney and adrenal gland आता है, हेपेटिक फ्लेक्चर और ऑफ कोलोन आता है, ठीक है। इसी तरह से part of the transverse and ascending colon, ascending colon, colon का जो ट्रांसवर्स और असेंडिंग पार्ट होता है वो आपके पास राइट अपर क्वाड्रेंट में आता है। इसी तरह से बॉडी का जो ये वाला पार्ट होता है, ठीक है, ये वाला पार्ट जिसको मैंने टिक किया, ठीक है, ये वाला पार्ट देखें तो इसमें क्या होता है, इसको लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट कहते हैं। इसमें आपके पास स्टमक आ जाता है, स्प्लीन आ जाते हैं, left lobe of the liver, liver का जो लेफ्ट लोब है वो आ जाता है, लोब से मुराद part, body of the pancreas, pancreas का जो बॉडी पोर्शन है वो आ जाता है, लेफ्ट किडनी और एड्रिनल ग्लैंड इसमें आ जाता है, स्प्लीनिक फ्लेजर ऑफ कोलोन आ जाता है और इसके साथ साथ कोलोन का जो ट्रांसवर्स और डिसेंडिंग पार्ट है वो क्या होता है, लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में आ जाता है। इसको अगर आप लोग याद करें तो भी अच्छा है, अगर आप लोग याद ना भी करें तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप याद करेंगे तो आपके लिए जो है आसानी होंगी। आपने यूनिट थ्री या फोर में जो पढ़ा था वो आपको आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से अगर आप राइट लोअर और राइट अपर क्वाड्रेंट में देख, राइट लोअर और लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में देखें तो राइट लोअर क्वाड्रेंट में आपको सीकम मिलेगा, ठीक है, जो कि क्या है, हाँ जी, सीकम मिलेगा, अपेंडिक्स मिलेगा, राइट ओवरी और ट्यूब मिलेगा फीमेल में, राइट यूरेटर आपको मिलेगा। लेफ्ट अपर क्वाड्रेंट में आपको, लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में आपको क्या मिलेगा, part of descending colon, sigmoid colon, left ovary and tube and left ureter, ये आपको क्या मिलेगा, लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में मिलेगा, ठीक है। क्लियर है मेरी बातों की समझ आ रही है आप स्टूडेंट्स को?
सर असेंडिंग कॉलन और डिसेंडिंग कॉलन में डिफरेंस तो प्लीज बताइएगा।
जी।
असेंडिंग कोलोन किसे कहते हैं? असेंडिंग कोलोन से मुराद ये है जो कि ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा हो, ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा हो, उसको हम असेंडिंग कहते हैं। और डिसेंडिंग से मुराद जो कि नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा हो,
नीचे ऊपर जा जी सर।
सही है।
जी sir, okay, thank you.
Okay, very good. Anatomy of the gas, ji ji
Ascending ascending colon sir वो है ना स्मॉल इंटेस्टाइन को बोलते हैं।
नहीं नहीं, असेंडिंग कोलोन जो है ये लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। स्मॉल इंटेस्टाइन के थ्री पार्ट है, एक को हम क्या कहते हैं, एक को हम ड्यूडिनम कहते हैं जो कि first portion of the small intestine है, एक को हम जीजिनम कहते हैं और एक को हम इलियम कहते हैं। ये तो ये तीन पार्ट जो है ये स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है।
इसके बाद जितने भी आपको नेम सुनने को मिलेंगे तो वो लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट है। कोलोन हो गया, सिग्मॉइड हो गया, सीकम हो गया, ठीक है, ये लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट्स में आते हैं। सही है,
जी सर।
ओके। अच्छा जी, anatomy of gastrointestinal tract. Gastrointestinal tract की एनाटॉमी की हम बात करें तो ऑलरेडी माउथ से जो है गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम की शुरुआत होती है। तो माउथ में आपके पास मुख्तलिफ ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है, ग्लैंड्स ऑर्गन होते हैं। इसी तरह से टीथ आ जाते हैं, इसमें कटिंग के लिए और फूड को ग्राइंड करने के लिए यूज़ होते हैं। सबलिंगुअल ग्लैंड और सलिवरी ग्लैंड इसमें आ जाते हैं जो कि टंग के नीचे होते हैं। सब मैंडिब्यूलर सलिवरी ग्लैंड्स आ जाते हैं जो कि mouth lies deep in the mouth, mouth में यहाँ पर पाए जाते हैं, जिसको मैं सर्कल कर रहा हूँ। ये क्या है, इसको सब मैंडिब्यूलर ग्लैंड कहते हैं। इसी तरह से टंग आ जाती है, सलिवरी डक्ट आ जाते हैं जो कि सलिवा को प्रोड्यूस करते हैं, और पेरोटिड सेलिवरी ग्लैंड्स आ जाते हैं जो कि ये वाले हैं, इसको पेरोटिड सेलिवरी ग्लैंड कहते हैं, जो कि बिल्कुल कान के नीचे जो है मौजूद होते हैं, ठीक है। इसी तरह से स्टमक जो है ये हमारे साथ गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट सिस्टम का क्या है, ऑर्गन है, जिस जो कि एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इस पूरे गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम में, ठीक है। इसका काम ये होता है कि ये कुछ टाइम के लिए फूड को क्या करता है, स्टोर करता है। अब ये वाला जो पोर्शन है ना, जो मैं आपको पाइलोरिक स्फिंक्टर कह रहा था, ये पाइलोरिक स्फिंक्टर है, ठीक है। इस पोर्शन को क्या कहते हैं, इस पोर्शन को पाइलोरस कहते हैं। ये वाला जो पोर्शन है इसको बॉडी ऑफ द स्टमक कहते हैं, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है जिसको मैंने ऊपर ये वाला पोर्शन, इसको फंडस ऑफ द स्टमक कहते हैं। स्टमक के ये डिफरेंट नेम है एरियाज के। ये वाला जो पोर्शन है इसको पाइलोरस कहते हैं और यहाँ पर पाइलोरस स्फिंक्टर होता है, जिससे एक बार जब फूड बाय अंदर चला जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में तो स्मॉल इंटेस्टाइन से वो दोबारा फिर स्टमक में नहीं आता, ठीक है। रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि जाने का रास्ता प्रोवाइड करता है लेकिन वापस आने का रास्ता प्रोवाइड नहीं करती, ठीक है। क्लियर है?
जी सर।
ओके। एनाटमी मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो एनाटमी में गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट की अभी हमने पढ़ा, इसमें फिर आपके पास लिवर भी आ जाता है, स्टमक आ जाता है, गाल ब्लेडर आ जाता है, ठीक है। इसी तरह से पैनक्रियाज जो है ये आ जाते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए असेंडिंग कोलोन यहाँ पर कौन सा है, अब मैं आपको असेंडिंग कोलोन बताता हूँ। यहाँ पर असेंडिंग कोलोन आपके पास ये वाला है, देखिए ये असेंडिंग कोलोन है, तो ये देखिए ऊपर से नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है। फिर ये वाला जो पोर्शन है इसको क्या कहते हैं, इसको ट्रांसवर्स कोलोन कहते हैं, ठीक है। फिर ये वाला जो पोर्शन है जो कि ऊपर से नीचे आ रहा है इसको डिसेंडिंग कोलोन कहते हैं, हाँ जी।
Descending colon.
और यहाँ पर जो वाला एरिया है इसको सिग्मॉइड कोलोन कहते हैं।
जी सर।
ये वाला जो पोर्शन है इसको रेक्टम कहते हैं। और सबसे आखिर जो है ये क्या है, एनल कैनाल है, ठीक है, एनल कैनाल।
क्लियर हो गया?
जी sir.
Very good very good. बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, अगर आप थोड़ी सी कंसंट्रेशन के साथ सुनेंगे तो इंशाल्लाह कोई मसला आपको नहीं होगा। Major digestive enzyme of gastrointestinal tract. अब गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट के दौरान जो मेजर एंजाइम होते हैं जो कि अपना रोल प्ले करते हैं मुख्तलिफ कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने के लिए, मुख्तलिफ प्रोटीन्स मॉलिक्यूल्स को तोड़ने के लिए, लिपिड मॉलिक्यूल को तोड़ने के लिए, ठीक है, तो उसके बारे में अब हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन के हवाले से। कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन के लिए सबसे पहले हमारे माउथ में सलिवरी एमाइलेज एंजाइम जो है ये सिक्रीट होते हैं, जो कि हमारे माउथ में थोड़ी बहुत जो है कार्बोहाइड्रेट की क्या कर लेते हैं, तोड़ फोड़ कर लेते हैं। इसके साथ साथ पेनक्रियाटिक एमाइलेज और मल्टेज एंजाइम जो है ये प्रोड्यूस होते हैं कहाँ पर, हमारे स्टमक में। हमारे स्टमक में ये एमाइलेज और पेनक्रियाटिक एमाइलेज और मल्टेज जो है ये कार्बोहाइड्रेट पर अटैक करते हैं और उसकी तोड़ फोड़ करते हैं, ठीक है। अब जो सलिवरी एमाइलेज है तो ये सलाइवरी ग्लैंड से प्रोड्यूस होते हैं जो कि माउथ में पाए जाते हैं, और जो पेनक्रियाटिक एमाइलेज है तो ये पेनक्रियाज से प्रोड्यूस होते हैं जो कि स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन में जो फूड मॉलिक्यूल होते हैं उस पर क्या करते हैं, अटैक करते हैं। साइट ऑफ रिलीज मतलब ये है कि सलिवरी ग्लैंड माउथ से रिलीज होते हैं और जो पेनक्रियाटिक है तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन से क्या होते हैं, रिलीज होते हैं, पेनक्रियाटिक एमाइलेज और मल्टेज, ठीक है। इसी तरह से पीएच लेवल इसका क्या होता है, इन इन दोनों एमाइलेज और मल्टेज का जो पीएच लेवल क्या होता है, ये न्यूट्रल बेसिक होते हैं, ठीक है। इनकी पीएच लेवल क्या होती है, न्यूट्रल बेसिक होती है, मतलब 7.45 से ऊपर होता है, 7.5 होता है, सॉरी 7.46 होता है, 48 होता है, तो ये न्यूट्रल बेसिक कहलाएगा, ठीक है। और 7.35 से लेकर 7.45 तक ये हमारे साथ न्यूट्रल पीएच कहलाता है, ठीक है। सो ये हमारे साथ इसकी एमाइलेज और पेनक्रियाटिक एमाइलेज और मल्टेज का पीएच लेवल क्या होता है, न्यूट्रल बेसिक होता है, मतलब seven point four six seven eight nine इस मतलब 7.5 से ऊपर होता है, तो इस वजह से इसको न्यूट्रल बेसिक कहते हैं, सही है। इसके बाद हमारे साथ जो दूसरे एंजाइम रिलीज होते हैं जो कि प्रोटीन की ब्रेकडाउन करते हैं, तो उसमें आपके साथ पेप्सिन, ट्रिप्सिन और पेप्टाइडेज आते हैं, ठीक है। पेप्सिन, ट्रिप्सिन और पेप्टाइडेज ये वो एंजाइम है जो कि प्रोटीन मॉलिक्यूल पर एक्ट करके उसकी तोड़फोड़ करते हैं। ये कहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं, ये गैस्ट्रिक ग्लैंड में प्रोड्यूस होते हैं और पेनक्रियाज में प्रोड्यूस होते हैं और स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोड्यूस होते हैं। कहाँ से इसकी सिक्रीशन होती है, तो ये स्टमक से सिक्रीट होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन से सिक्रीट होते हैं, ठीक है। और इसका जो पीएच लेवल होता है तो ये क्या होते हैं, इसमें पेप्सिन जो है वो एसिडिक होता है, ट्रिप्सिन जो है वो भी बेसिक होता है और पेप्टाइडेज जो है वो भी क्या होता है, बेसिक होता है, ठीक है। इसी तरह से न्यूक्लिक एसिड की डाइजेशन के लिए न्यूक्लिएज और न्यूक्लियोसिडेज न्यूक्लियोसिडेज जो है ये क्या होते हैं, ये एंजाइम एक्ट करते हैं और न्यूक्लिक एसिड की क्या करते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, न्यूक्लिएज और न्यूक्लियोसिडेज, ठीक है। इसकी प्रोडक्शन कहाँ पर होती है, इसकी प्रोडक्शन जो है दोनों की पेनक्रियाज में होती है। कहाँ रिलीज होते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में दोनों रिलीज होते हैं और इनकी पीएच लेवल क्या होती है, दोनों बेसिक होते हैं। इसी तरह से लिपिड की डाइजेशन के लिए, फैट की डाइजेशन के लिए जो एंजाइम काम करते हैं उसको हम लाइपेज कहते हैं। इसकी प्रोडक्शन पैनक्रियाज में होती है और रिलीज स्मॉल इंटेस्टाइन में होते हैं और पीएच लेवल इसका क्या होता है, बेसिक होता है। तो ये सिंपल बातें हैं जिस तरह से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अगर इसी तरह से आप लोग इसको याद करें तो इंशाल्लाह कोई मसला आपके लिए एग्जाम में नहीं होगा। सही है। Physiology of gastrointestinal tract system. अब गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट सिस्टम के फंक्शंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कि ये कौन कौन से फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं माउथ की। माउथ के फंक्शन का तो आप सबको पता है कि आप एक नवाला लेते हैं तो उस नवाले को थ्रू टीथ, अपने दांतों के ज़रिए उसकी आप तोड़ फोड़ करते हैं, उसको छोटे छोटे पीसेस में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। सो मैकेनिकल डाइजेशन जो है ये करती है, ठीक है, जिसमें चीविंग एंड स्वालोइंग है। चीविंग मतलब जो नवाला है उसको चीव करना, ठीक है, उस पर जो है वो करना, जैसे कि आप बबल को करते हैं ना, चबाने को, बिल्कुल,
सर चबाने को कहते हैं।
चबाने को कहते हैं चबाने को चबाना।
हाँ चबाना, चबाना, बिल्कुल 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 चबाना। और फिर चबाने के बाद जब वो छोटे छोटे ज़र्रों में तब्दील हो जाता है तो उसको फिर आप क्या कर लेते हैं, निगल लेते हैं, स्वालो कर लेते हैं। इसके साथ साथ माउथ में केमिकल डाइजेशन भी होती है। क्यों? क्योंकि मुख्तलिफ़ किस्म के एंजाइम प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि आपके पास आता है लाइपेज हो गए लिपिड की ब्रेकडाउन के लिए, पेप्टाइडेज हो गए, ठीक है, प्रोटीन्स के ब्रेकडाउन के लिए, एमाइलेजेस हो गए कार्बोहाइड्रेट के ब्रेकडाउन के लिए, न्यूक्लिएजेस हो गए मुख्तलिफ न्यूक्लिक एसिड के लिए। फिर इसके बाद आपके पास माउथ के बाद जो दूसरा ऑर्गन आता है उसको हम स्टमक कहते हैं। स्टमक में भी मैकेनिकल डाइजेशन होती है, जिसमें पेरिस्टाल्सिक पेरिस्टाल्टिक मिक्सिंग और प्रोपल्जन होती है। पेरिस्टाल्सिक मिक्सिंग से मुराद ये है कि पेरिस्टाल्सिक मूवमेंट जो है वो फूड मॉलिक्यूल को मिक्स कर रहे होते हैं और आगे की तरफ उसको धकेल रहे होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ जाने के लिए। फिर इसमें क्या होता है, इसमें प्रोटीन्स, फैट्स की क्या होती है, केमिकल डाइजेशन होती है। इसके साथ साथ absorption of lipid soluble substances such as alcohol and aspirin. Lipid soluble substances जैसे कि अल्कोहल हो गया, एस्पायरिन हो गया, इनकी एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होती है, स्टमक में होती है। स्टमक के बाद फिर जो अगला पार्ट आता है वो है स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, यहाँ पर भी मैकेनिकल डाइजेशन होती है जिसमें मिक्सिंग एंड प्रोपल्जन होती है, मतलब मुसलसल फूड मॉलिक्यूल मिक्स भी हो रहे होते हैं और आगे की तरफ उसको धकेला भी जा रहा होता है, ठीक है, उसको प्रोपेल किया जा रहा होता है, प्राइमरीली बाय सेगमेंटेशन। अच्छा जी, केमिकल डाइजेशन यहाँ पर जो है कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन होती है, फैट की डाइजेशन होती है, पॉलीपेप्टाइड्स की होती है मतलब प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड की डाइजेशन होती है। इसी तरह से यहाँ पर जो है पेप्टाइड की एब्जॉर्प्शन होती है, amino acid, glucose, fructose, fat, water, mineral and vitamins, इन सारों की एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है। इस तरह से फिर हमारे साथ लार्ज इंटेस्टाइन आता है। लार्ज इंटेस्टाइन में जो मैकेनिकल डाइजेशन होती है तो इसमें आपके पास सेगमेंटल मिक्सिंग एंड प्रोपल्जन होती है, मतलब फूड मॉलिक्यूल जो है वो मुसलसल जो है आगे की तरफ उसको प्रोपेल किया जा रहा होता है जगह जगह, ठीक है, और वो उस और साथ में उसकी मिक्सिंग भी हो रही होती है मुख्तलिफ केमिकल्स के साथ, मुख्तलिफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, ठीक है। इसी तरह से नो केमिकल डाइजेशन, यहाँ पर किसी किस्म की केमिकल डाइजेशन नहीं होती सिवाय बैक्टीरिया की। यहाँ पर जितने भी बैक्टीरिया होते वगैरह, ठीक है, जो कि गट में मिक्स हो जाते हैं और उसकी फिर क्या होती है, एलिमिनेशन होती है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आयंस की एब्जॉर्प्शन होती है, वाटर की एब्जॉर्प्शन होती है, मिनरल की एब्जॉर्प्शन होती है, विटामिन्स की होती है और जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होते हैं उसकी एब्जॉर्प्शन होती है लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं आप लोगों ने याद रखनी है, ऐसी कोई मुश्किल बात इसमें नहीं है।
नहीं है जी सर।
सलिवरी ग्लैंड का तो आप सबको पता है, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, तो इसको बताने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं बता दूं आप लोगों को।
नहीं सर, रहने दें।
अच्छा जी, ठीक है,
सर ये ना पढ़ाई। नीचे लिवर है, गॉल ब्लैडर,
मज़ीद आगे बढ़ते हैं।
Liver,
Sign and symptoms of gastrointestinal system. Gastrointestinal system के हमारे साथ मुख्तलिफ साइन सिम्टम्स है।
intestine.
सो उससे जो है हमें पता चलेगा कि क्या है, एबनॉर्मल कंडीशन है गैस्ट्रोइंटेस्टिनल सिस्टम में, ठीक है। तो इस वर्ड को आप लोग याद कर ले तो आप लोगों के लिए आसानी होगी। Bad canals with, bad canals with. So B stand for what, B stand for bleeding, ठीक है। गैस्ट्रोइंटेस्टिनल सिस्टम में अगर किसी जगह पर ब्लीडिंग हो रही हो, ठीक है, तो ब्लीडिंग हो गई, ब्लीडिंग आ सकती है।
A stand for abdominal pain, ठीक है। डी स्टैंड फॉर डिस्फेगिया, जिसमें आप जो है डिफ़िकल्टी इन स्वालोइंग, चीज़ों को आप निगल नहीं पाते या बहुत मुश्किल से आप फूड मॉलिक्यूल को क्या करते हैं, निगलते हैं, ठीक है। तो निगलने में जब आपको मसला हो उसको हम डिस्फेगिया कहते हैं। सी स्टैंड फॉर कंस्टिपेशन, जिसमें स्टूल जो है वो हार्ड हो जाता है और एलिमिनेशन नहीं होती, ठीक है। इसी तरह से A stand for abdominal bloating, जिसमें एब्डोमेन में जो है गैस जमा हो जाता है और अंदर जो है गुड़ गुड़ की आवाज़ें जो है अक्सर औकात सुनाई देती है, तो इसको एब्डोमिनल ब्लॉटिंग कहते हैं। सही है, गैस नहीं होता लेकिन अंदर जो है आवाज़ें आ रही होती है अक्सर औकात, तो इसको एब्डोमिनल ब्लॉटिंग कहते हैं। इसी तरह से N stand for nausea and vomiting, A stand for anorexia, जिसमें भूख जो है वो नहीं लगती, ठीक है, भूख नहीं लगती, इसको एनोरेक्सिया कहते हैं। एनोरेक्सिया के भी हमारे साथ दो टाइप है, एक बुलिमिया नर्वोसा एनोरेक्सिया है और एक हमारे साथ एक बुलिमिया नर्वोसा है और एक बुलिमिया एनोरेक्सिया है। तो ये मुख्तलिफ एबनॉर्मल कंडीशन है, ठीक है, जिसके बारे में मैं आपको फिर कभी बताऊंगा। इसी तरह से लेथार्जी हो गई, S L stand for lethargy, इसके साथ साथ एस स्टैंड फॉर स्टीटूरियो, स्टीटूरी, सही है, स्टीटूरी ये क्या है इसको आगे हम पढ़ेंगे। W stand for weight loss, I stand for increase bilirubin, ठीक है, जो कि जॉन्डिस में अक्सर औकात होती है। बिलिरुबिन जो है ये आपको पता है कि जब, हाँ जी बिल्कुल।
यरकान जी।
इसके साथ साथ T stand for temperature and H stand for heartburn. तो ये वो कंडीशन है जो कि गैस्ट्रोइंटेस्टिनल सिस्टम में अब नॉर्मल कंडीशन में आपको मिलेंगे, ठीक है।
हार्टबर्न।
ये ये कंडीशन जो है आपको गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट सिस्टम में अगर कभी एबनॉर्मेलिटी आ जाए तो इनमें से कोई कंडीशन हो सकती है। इसके अलावा जो मज़ीद है उसमें W stand for what, wash hand. Gastrointestinal system assessment start with. So gastrointestinal system की जब हम असेसमेंट करते हैं तो असेसमेंट को स्टार्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, कुछ प्रोटोकॉल्स फॉलो करते हैं। तो सबसे पहला काम हमने क्या करना होता है, हाथों को धोना होता है। फिर दूसरा काम क्या करना होता है, अपने पेशेंट के साथ अपनी इंट्रोडक्शन करानी होती है, उनको अपनी तारुफ जो है वो करानी होती है, ठीक है। तीसरा काम आप लोगों ने पेशेंट से परमिशन लेना होता है, मतलब इन्फॉर्म कॉन्सेंट जो है उनसे आप लोगों ने साइन करना होता है। इसी तरह से जो चौथा मेथड है या चौथा जो आपके पास रूल है वो है एक्सपोज एरिया अंडर एग्जामिनेशन।
बॉडी का जो हिस्सा आप लोगों ने क्या करना होता है, एग्जामिनेशन करनी है, उसकी असेसमेंट करनी है, तो उसको आपने क्या करना है, एक्सपोज कर देना है, सही है। इसी तरह से R stand for right side approach, right side से जो है आपने पेशेंट को हैंडल करना है, मतलब पेशेंट के राइट साइड पर आपने खड़े हो जाना है, पेशेंट जो है वो लेटा हुआ होगा, ठीक है, या बैठा हुआ होगा, तो आपने राइट साइड खड़े होकर राइट साइड से सारे ये प्रोसीजर करने हैं। इसके साथ साथ S stand for setup light and temperature, आपने जो एनवायरमेंटल कंडीशन है, ठीक है, उसको भी मेंटेन रखना है, मतलब प्रॉपर लाइटिंग सिस्टम हो और प्रॉपर टेम्परेचर सिस्टम हो, ताकि पेशेंट को सर्दी भी महसूस ना हो और गर्मी भी महसूस ना हो और किसी किस्म की डिस्कम्फर्ट महसूस ना करे। तो इस वजह से लाइटिंग सिस्टम जो है ये प्रॉपर होनी चाहिए। क्लियर है ना?
जी जी सर।
वेरी गुड। अच्छा जी, health history of gastrointestinal tract, gastrointestinal tract के हवाले से कैसे आप उनसे हेल्थ हिस्ट्री लेंगे, तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट काम काम होता है वो साइन सिम्टम होते हैं। जब आपके पास पेशेंट आ जाता है तो पेशेंट के आने के बाद सबसे पहले आपने पेशेंट के साइन सिम्टम्स देखने होते हैं। साइन तो आपको वैसे ही मिल जाते हैं जब आप पेशेंट को देखते हैं, उसकी एग्जामिनेशन करते हैं फिजिकल, तो उससे आपको पेशेंट की कंडीशन का अंदाज़ा हो जाता है। जबकि सिम्टम जो है वो आपको पेशेंट खुद बताएंगे। पेशेंट से आपने पूछना है कि क्या फील कर रहे हैं, तो वो आपको कहेंगे कि नोज़िया हो रही है, वॉमिटिंग हो रही है या पेन हो रही है। तो मतलब सब्जेक्टिव डेटा जो है ये सिम्टम्स कहलाते हैं और जो ऑब्जेक्टिव डेटा होता है उसको हम साइन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद आपने एलर्जी के हवाले से उनको उनसे पूछना है कि आपको किसी किस्म की फूड से एलर्जी तो नहीं है या किसी किस्म की मेडिकेशन से कोई एलर्जी तो नहीं है।
जी सर।
तो इससे इसके हवाले से अच्छा जी, इसके हवाले से बिल्कुल बिल्कुल, तो इसके हवाले से आप डेटा ले लेंगे, ठीक है।
ये ज़्यादा ज़रूरी है सर। एलर्जी पूछना ज़्यादा ज़रूरी है पेशेंट से।
फिर इसके बाद आप उनसे मेडिकेशन के बारे में पूछेंगे कि किसी किस्म के मेडिकेशन तो आपने इस प्रॉब्लम के लिए पहले नहीं लिए हैं, मतलब NSAID non steroid anti non steroid anti inflammatory drug, तो ये तो आपने नहीं लिए जिसको हम एनसेड कहते हैं, non steroid anti inflammatory drugs, तो ये वाले ड्रग तो आपने नहीं लिए हैं, ठीक है। तो वो आपको रिस्पॉन्स देंगे, उसके मुताबिक आपने उसको क्या करना है, डॉक्यूमेंट करना है। इसी तरह से पास्ट हिस्ट्री के बारे में आपने उनसे पूछना है कि ये प्रॉब्लम आपको पहले कभी तो नहीं हुई थी, अगर हुई थी तो उसके लिए आप कभी हॉस्पिटलाइज तो नहीं हुए थे या कोई सर्जरी वगैरह तो इसके लिए आपने नहीं की है, तो ये आपने उनसे क्या कर लेना है, रिकॉर्ड कर लेना है। इसी तरह से आखिरी जो क्वेश्चन करना होता है एल, मतलब लास्ट ओरल इंटेक, आखिरी बार आपने क्या खाया था, ठीक है, कब खाया था, क्या खाया था और कैसे खाया था, ये आपने अपने पेशेंट से क्या कर लेना है, नोट ले लेना लोट सॉरी रिकॉर्ड कर लेना है, ठीक है?
उसमें
हिस्ट्री ले लेनी है इसके बारे में। और इसके बाद फिर क्या करना है? इवेंट टू प्रेजेंट मतलब यह है कि हिस्ट्री ऑफ चीफ कंप्लेंट मतलब अब आपको क्या मसला है? किस मकसद किस मकसद के लिए आप हॉस्पिटल आए हैं? ऐसा क्या मसला आपको अब हो रहा है जिसकी वजह से आप हॉस्पिटल आए हैं? तो वो आपको कहेंगे कि आ, मतलब वो आपको कहेंगे कि कंस्टिपेशन हो रही है या वो आपको कहेंगे कि दिल जो है वो जल रहा है जिसको हम हार्ट बर्न कहते हैं ठीक है? या वो आपको कहेंगे कि एब्डोमिनल पेन हमें हो रहा है ठीक है?
जी सर।
तो या वो आपको कहेंगे कि बार बार मुंह को जो है वो क्या कहते हैं टेस्ट सोर जो है वो आ रही है बार बार ठीक है? तो इस तरह से वो आपको अपना मसला बता देंगे और उसके बाद जो है आप लोगों ने आगे क्या करना है प्रोसीजर्स फॉलो करने हैं। Gastro intestinal tract assessment technique gastro intestinal tract की असेसमेंट के हमारे साथ जो टेक्निक है आप लोगों को अगर याद हो तो यूनिट नंबर वन के टू में मैंने आपको बताया था कि एब्डोमिनल असेसमेंट के लिए हम अलग प्रोसीजर टेक्निक फॉलो करते हैं और जो जनरल असेसमेंट होती है हेड टू टो तो उसके लिए हम अलग कार्डिनल साइन ऑर्डर को फॉलो करते हैं।
अलग
तो एब्डोमिन या Gastro intestinal tract assessment technique के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं?
जी sir.
सबसे पहले हम इंस्पेक्शन करते हैं मतलब फिजिकल एग्जामिनेशन उसकी हम करते हैं फिजिकली उसको हम देखते हैं मॉनिटर करते हैं ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है? दूसरा काम आपके पास क्या होता है? एस्कल्टेशन एस्कल्टेशन स्टेथोस्कोप के ज़रिए आपने मुख्तलिफ एब्डोमिनल साउंड सुनने होते हैं मुख्तलिफ बॉडी पार्ट्स में, ठीक है? तीसरा जो काम आपने करना होता है वो है परकशन जिसमें आपके पास दो तरह के परकशन होते हैं, एक डायरेक्ट परकशन एक इनडायरेक्ट परकशन अगर ये आप लोगों के माइंड में अभी तक ये चीज़ें नहीं बैठी है तो पिछले क्लासेस में हमने इन सारे टॉपिक्स को बहुत डिटेल के साथ डिस्कस किए हुए हैं तो वो वहाँ आप जाकर देख सकते हैं दोबारा से। इसी तरह से आपके पास जो लास्ट टेक्निक है गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट असेसमेंट की, उसको हम पल्पेशन कहते हैं और इसी तरह से पल्पेशन की भी आपके पास लाइट पल्पेशन और डीप पल्पेशन टाइप है, ठीक है? तो ये वो चार कार्डिनल टेक्निक है जो कि हम गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट की असेसमेंट के दौरान क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। मेरी बातें आपको क्लियर आ रही है समझ में क्या नहीं?
जी
जी सर क्लियर।
कोई कोई कंफ्यूजन हुई है अब तक जितना डिस्कस किया है?
यस सर क्लियर है।
No sir.
नो सर ये हमने पढ़ा है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में इजी है सर आप।
नो सर इजी है सर।
Okay, very good, very good.
हम सुन लेंगे हाँ जी।
अच्छा जी, equipments needed for gastrointestinal tract system examination. Gastrointestinal tract system की एग्जामिनेशन के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है या हमें ज़रूरत होती है तो उसमें आपके पास ग्लव आ जाते हैं, टंग डिप्रेसर आ जाता है, स्टेथोस्कोप आ जाता है, मेजरिंग टेप मार्क आ जाते हैं जो कि सेंटीमीटर में होते हैं, स्किन मेकिंग मार्किंग पेन आ जाता है, ठीक है, अल्कोहल स्वाब आ जाते हैं, नोटबुक आ जाता है और फ्लैश लाइट आ जाती है। तो ये आपके पास वो टूल्स है या इंस्ट्रूमेंट है जो कि आपको क्या होते हैं, दरकार होते हैं गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट की असेसमेंट के दौरान। जनरल इंस्पेक्शन। अच्छा जी, जब आप जनरल इंस्पेक्शन करते हैं तो जनरल इंस्पेक्शन में आपने क्या करना होता है, सबसे पहले ज़ाहिर बात है जब आप किसी पेशेंट को देखते हैं, मॉनिटर करते हैं, तो सबसे पहले आपको उनकी हेल्थ स्टेटस से पता चलता है कि इनकी जो न्यूट्रिशनल स्टेटस है वो कैसी है। अगर बंदा जो है वो पहलवान नज़र आपको आ रहा है, ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा कि खाते पीते घराने से ये बंदा जो है आया हुआ है, ठीक है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर पहलवान जो है वो आपको इसी तरह से खाते पीते घराने का नज़र आए। अक्सर जो मोटापा है वो बीमारी की अलामत भी होती है, बीमारी की वजह से भी हो सकती है या फैमिली हिस्ट्री भी हो सकती है, ठीक है। इसी तरह से फिर आपने उनकी स्किन कलर को नोट करना है, अगर स्किन कलर जो है मुख्तलिफ हो, मतलब पेलरनेस है या नहीं, ठीक है। अगर पेशेंट को जॉन्डिस होगी तो मतलब यह है कि पेशेंट को क्या है, लिवर डिजीज़ है, ठीक है। इसी तरह से पिगमेंटेशन जो कि आपको किस चीज़ के बारे, किस चीज़ की तरफ इशारा देती है, हिमोक्रो हिमोक्रोमाटोसिस, हीमोक्रोमाटोसिस की तरफ जो है आपको इशारा देती है। अब ये हीमोक्रोमाटोसिस क्या है, हीमोक्रोमाटोसिस जो है ये मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, आगे स्लाइड्स में इंशाल्लाह। अच्छा जी, माउथ, माउथ की इंस्पेक्शन करते हैं, चूंकि हमारे साथ गैस्ट्रो इंटेस्टिनल कंटिन्यू कर लेते हैं। तो हम बात कर रहे थे माउथ की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं माउथ की, ठीक है। तो माउथ की जब हम असेसमेंट करते हैं गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट सिस्टम में, तो माउथ की सबसे पहले हम क्या करते हैं, ब्रीथ चेक करते हैं, ठीक है। फिटोर हेपक हेपेटिकस, फिटर फिटर हेपेटिकस से क्या मुराद है, फिटर हेपेटिकस से सो ब्रीथ जो है, ब्रीथ के हमारे साथ अकसाम होते हैं, ठीक है।
अक्सर औक़ात लोगों की जो ब्रीथ होती है वो मतलब स्मेल करती है, ठीक है, बैड ब्रीथ जिसे हम कहते हैं। तो अक्सर औक़ात जो है ये स्टमक के प्रॉब्लम होते हैं, एब्डोमिनल प्रॉब्लम होते हैं, जिसकी वजह से बैड ब्रीथ जो है वो आती है, ठीक है। तो ब्रीथ को चेक करते हैं, उसकी हम क्या करते हैं, उसको हम क्या करते हैं, स्मेल करते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि अंदर स्टमक में प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है। इसके अलावा हम लिप्स को चेक करते हैं, तो लिप्स के हमारे साथ जो इर्द गिर्द साइडेड होते हैं, ठीक है, एंगुलर चिलाइटिस जिसे हम कहते हैं, स्टोमाटाइटिस हो गई, चिलाइटिस हो गई, अल्सरेशन हो गई। अल्सरेशन से मुराद ये है कि जो साइड के एरियाज़ होते हैं, ये जो एरियाज़ होते हैं, ये क्रैक्स, यहाँ पर क्रैक्स आए हुए होते हैं, ठीक है, जिसको हम अल्सरेशन कहते हैं। इसी तरह से चिलाइटिस हो गया, जिसमें ये जो साइड होते हैं ये बहुत ज़्यादा रेडिश हुए होते हैं, सूज सूजिश जैसे दिखाई देते हैं। स्टोमाटाइटिस हो गया जिसमें जो वाल्स होते हैं माउथ के, ये क्या हुए होते हैं, इन्फ्लेमेशन का शिकार हुए होते हैं, एंगुलर स्टोमाटाइटिस, ठीक है। इसी तरह से गम्स की हम क्या करते हैं, गम्स की हम एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें हम गम्स को देखते हैं कि जिंजिवाइटिस तो नहीं हुई है, इन्फ्लेमेशन ऑफ द गम्स तो नहीं हुई है, या ब्लीडिंग तो नहीं आ रही, या कैंडिडा एल्बिकन तो काज नहीं हुआ है, ठीक है, पिगमेंटेशन तो नहीं आई हुई। ये सारे एबनॉर्मल कंडीशन है, ठीक है, जो कि गम्स में पेशेंट्स को गम्स के जो पेशेंट्स होते हैं जिनके गम्स में मसला होता है, मसूड़े जैसे हम कहते हैं, तो इस इनमें से कोई भी प्रॉब्लम जो है आपको मिल सकता है अगर एबनॉर्मल कंडीशन है। इसी तरह से टंग की जब हम असेसमेंट करते हैं तो उसमें हम एट्रोपिक ग्लोसाइटिस कहते हैं, जिसमें टंग जो है वो एक साइड एक साइड से जो है इनलार्ज हुआ होता है, उसमें इन्फ्लेमेशन हुई होती है। इसी तरह से ल्यूकोप्लेकिया हो गया, ठीक है, ल्यूकोप्लेकिया ये भी एक एबनॉर्मल कंडीशन। इसी तरह से फ्यूरिंग हो गई, फ्यूरिंग में आपने देखा होगा जो सारा टंग है वो उसका सरफेस एरिया सारा जो है सफ़ेद सफ़ेद हो चुका होता है, तो उसको हम फ्यूरिंग कहते हैं, ठीक है, जो कि अक्सर औक़ात जो बच्चे होते हैं, बच्चों में ये कंडीशन बहुत ज़्यादा मिलती है, जिस जो कि फंगस की वजह से हुई होती है। तो ये हम क्या करते हैं, टंग की एग्जामिनेशन के दौरान देखते हैं कि इनमें से कोई प्रॉब्लम तो पेशेंट को नहीं हुई है।
पाकिस्तानी बच्चे बहुत गंदे हैं, बहुत ज्यादा। ये सारी बीमारी उन लोगों में है, बहुत गंदे।
हाँ जी बिल्कुल, ये तो है, लेकिन जो पठान के बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरा होते हैं माशाअल्लाह से।
<laughs> मैं चिल्ड्रन में मैं पागल हुई हूँ, पता नहीं मैं उनको बोली कि ये तो रहमत है अल्लाह ताला का, साफ रखा कर ले। इतनी गंदी, इतनी क्यूट बच्ची और इतनी गंदे, इतनी बदबू उनसे आती है।
बिल्कुल बिल्कुल यही बात है।
मैं बीमार हो गई उन लोगों की वजह से।
हाँ ना, हाँ ना, इनका ख्याल नहीं रखते, वरना चाहिए तो ये कि बेबी लोशन वो सारा किट लाते और उसमें जो है उनको नहलाते, तो मज़ा आ जाता बच्चों के साथ, फिर प्यार करने में भी मज़ा आता है।
इतना इतना क्यों?
माउथ एग्जामिनेशन की तरफ से, तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये डिफरेंट कंडीशन है, इसको आप देख सकते हैं।
जी जी।
ये टंग जो है यहाँ पर जो वाइटिश आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, ये फंगस की वजह से होता है, कैंडिडा एल्बिकन फंगस होता है जिसकी वजह से ये टंग जो है सारा वाइट वाइट हो जाता है। यहाँ पर ये लिप्स का जो वाल है ये आपको नज़र आ रहा होगा सफ़ेद, इसको अल्सर कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। यहाँ इस टंग को आप देख सकते हैं, क्रैक्स आपको नज़र आ रहे होंगे, फिशर्स। तो ये सारे एबनॉर्मल कंडीशन है जो कि एग्जामिनेशन के दौरान हम क्या करते हैं, चेक करते हैं कि है कि नहीं। अच्छा जी, tonsil grading grading tonsil grading ये ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़े हुए हैं, ठीक है। जो फर्स्ट ग्रेड टॉन्सिल होते हैं, ठीक है, तो वो बिल्कुल साइड पर होते हैं, आपको नज़र आएगा। जो सेकेंड लेवल टॉन्सिलाइटिस हुआ होता है तो उसमें जो टॉन्सिल है वो थोड़े से बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं। थर्ड जो है वो फिर बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं और जो यूला है ये बिल्कुल दरमियान में नज़र आ रहा होता है, यूला को टच कर रहे होते हैं। जबकि जो फोर्थ ग्रेड टॉन्सिलाइटिस होता है इसमें ये दोनों साइड के टॉन्सिल एक दूसरे को टच कर रहे होते हैं और यूला जो है वो बिल्कुल चुभ जाता है, उसमें आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये हमारे साथ मुख्तलिफ ग्रेड के टॉन्सिलाइटिस होते हैं, ठीक है। इसको भी हम क्या करते हैं, माउथ एग्जामिनेशन के दौरान चेक करते हैं। एब्डोमिनल Assessment, अब बात करेंगे हम एब्डोमिनल Assessment की। जब हम एब्डोमिनल Assessment करते हैं तो एब्डोमिनल Assessment के दौरान हम मंदरजा ज़ैल चीज़ों को नोट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्टेंशन नोट करते हैं, ठीक है, डिस्टेंशन, ठीक है। डिस्टेंशन किसे कहते हैं? डिस्टेंशन से मुराद ये है कि जो एब्डोमेन है वो डिस्टेंट हुआ होता है, फूला हुआ होता है, ठीक है। लिवर प्रॉब्लम की वजह से, बोवल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से जो एब्डोमेन होता है वो फूल जाता है और इसके साथ साथ सख्त हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा R stand for rigidity, rigidity जो है, रिजिडिटी को चेक करते हैं, ठीक है। हम इसके साथ साथ ब्लीडिंग की वजह से, मतलब ब्लीडिंग हो रही होती है जिसकी वजह से रिजिडिटी काज हो जाती है। G stand for guarding, guarding में क्या होता है, मस्कुलर टेंशन when touch, ठीक है। मस्कुलर टेंशन मतलब आ, मसल जो है वो स्ट्रेच हुए होते हैं, जब आप उसको टच करते हैं तो आपको मसल जो है वो कंट्रैक्ट नज़र आ रहे होंगे, सख्त आपको महसूस होंगे, ठीक है। E stand for ecchymosis, ecchymosis अब ये जो है मेरे माइंड में इससे रिलेटेड बात नहीं आ रही कि ये किसे कहते हैं, सो इकोमोसिस भी हम डिस्कस कर लेंगे। Are stand for rebound,
sir ये स्किन का डिजीज होता है जिसमें वो डॉट्स बने हुए होते हैं।
हाँ जी बिल्कुल वही हो सकता है इकोमोसिस।
So R stand for rebound tenderness. Rebound tenderness का भी मैंने आपको बताया था कि जब आप क्या करते हैं एब्डोमेन को प्रेस करते हैं और फिर एकदम से छोड़ते हैं तो उसके साथ पेन फील होती है, तो इसको रिबाउंड टेंडरनेस कहते हैं। तो ये इन्फेक्शन की वजह से जो है ये काज हो सकता है। और M stand for what masses, ठीक है, एबनॉर्मल मासेस जो है अंडर द स्किन आपको फील होंगी जब आप परकशन पल्पेशन वगैरह करते हैं। तो ये एब्डोमिनल असेसमेंट के दौरान हम इन चीज़ों को क्या करते हैं, नोट करने की कोशिश करते हैं।
सर ये इकोमोसिस जो है ये स्किन डिस्कलर स्किन की एक डिजीज है जिसमें रप्चर ब्लड वेसल्स होती हैं बिलो स्किन सरफेस
हम्म
जिसकी वजह से डिस्कलरेशन हो जाती है स्किन पे।
हाँ जी, डिस्कलरेशन हो जाती है बिल्कुल, तो इसको हम इकिमोसिस कहते हैं।
रप्चर ऑफ ब्लड वेसल है sir rupture of blood vessel below surface of skin है।
हाँ जी, हाँ जी, तो इस वजह से डिस्कलरेशन हो जाती है, स्किन कलर जो है वो चेंज हो जाता है, ठीक है, तो इसको इकोमोसिस कहते हैं। मतलब अक्सर औकात आप लोगों ने नोट किया होगा जब हमारा हमारी उंगली किसी सख्त चीज़ के साथ जो है लग जाती है या कंप्रेस हो जाती है तो वो खून जो है उसमें जम जाता है, ठीक है, और उसी तरह से वो फिर डार्क रेड नज़र आ रहा होता है। तो बिल्कुल इसी तरह से कंडीशन हो जाता है, स्किन कलर जो है वो चेंज हो जाता है, एबनॉर्मल हो जाता है, तो इसको इक्विमोसिस कहते हैं। सही है। अच्छा जी, इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन में हम क्या करते हैं, इंस्पेक्शन में हम seven S four P and one D. So seven S में हम क्या करते हैं, इंस्पेक्शन, एब्डोमिनल इंस्पेक्शन जब करते हैं तो इसमें हम सेवन एस करते हैं। So first S stand for symmetry, मतलब एब्डोमेन की साइमेट्री देखते हैं। इसके साथ साथ रिस्पायरेशन के साथ जो मूवमेंट हो रही होती है एब्डोमिनल मूवमेंट, और इसके साथ साथ चेस्ट वगैरह की जो मूवमेंट होती है अपवर्ड टूवर्ड, जब ब्रीथ इन करते हैं तो अपवर्ड एंड उधरेगा अपवर्ड, और इसके साथ साथ आउटवर्ड, आउटवर्ड अपवर्ड की तरफ मूवमेंट हो रही होती है चेस्ट चेस्ट की, और जब ब्रीथ आउट कर रहे होते हैं तो डाउनवर्ड और इनवर्ड की तरफ चेस्ट जो है वो मूव कर रही होती है, ठीक है। तो इस मूवमेंट को हम देखते हैं। इसी तरह से स्कर देखते हैं, किसी किस्म के स्कर तो नहीं है। स्ट्राई देखते हैं, स्ट्राई से मुराद जिस तरह से स्किन जो है वो स्क्रेचेस आ जाते हैं, किसी चीज़ के साथ आपका स्किन लग जाए उस पर थोड़ी सी स्क्रेच आ जाती है जिससे ब्लीडिंग वगैरह तो नहीं आती, लेकिन एक लाइन सी जो है वो स्किन पर लग जाती है, उसको स्ट्राई कहते हैं। इसी तरह से stoma, shape of umbilicus, umbilicus का जो शेप, नाफ की जो शेप होती है उसको हम चेक करते हैं, इन्वर्टेड है, फ्लैट है या इवर्टेड है, इसको देखते हैं। इसी तरह से शेप ऑफ द फ्लैंक, ठीक है, फुल है या स्ट्रेट है, सही है। इसी तरह से स्किन लीजन को देखते हैं कि स्किन पर किसी किस्म के लीजन तो नहीं है।
डिस्टेंशन को देखते हैं। डिस्टेंशन से मुराद फैट की वजह से डिस्टेंट हुआ है, मतलब पेट जो है वो फैट की वजह से फूला हुआ है, पानी की वजह से फूला हुआ है, या उसमें फीटस है, ठीक है, मतलब फीमेल के लिए उसमें फीटस है, मतलब प्रेग्नेंट है कि नहीं। इसी तरह से फ्लेटस से मुराद उसमें गैस वगैरह है या गैस वगैरह की वजह से पेट जो है वो फूला हुआ है। तो इन सारी चीज़ों को हम क्या करते हैं, कंसीडर करते हुए डिस्टेंशन की जो रीज़न है उसको हम नोट करते हैं। इसी तरह से four P stand for one P prominent vein, caput medusa. Caput medusa किसे कहते हैं, किसी को पता है? मुझे भी पता नहीं है तो मैं भी फिर आपको बता दूंगा। प्रोमिनेंट वेन मतलब वो वेन होता है जो कि नज़र आ रहा होता है, ठीक है। स्किन को अगर आप देखें तो स्क्रीन स्किन में वो नज़र आ रहा होता है, तो उसको प्रोमिनेंट वेन कहते हैं। पल्सेशन विजिबल, ठीक है, पल्सेशन को हम चेक करते हैं विजिबल है या नहीं। ऑर्टिक एनोरिज्म को चेक करते हैं, ठीक है। पेरिस्टालसिस विजिबिलिटी को
सर ये कैपुट वर्ड मुझे पता है क्या होता है।
क्या होता है?
सर जब डिलीवरी होती है तो वो बेबी का जो हेड होता है मतलब जब निकलने के बेबी का हेड आउट होने वाला होता है तो वो जो सर पे थोड़ा सा वो
हम्म।
हाँ,
गोला सा बन जाता है कैपुट तो उसको कहते हैं सर।
बोला वो कैपेट कैपेट किसको बोल रहे
नहीं नहीं सर, सर एक्चुअली मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैंने गूगल किया है, इसमें आ रहा है कि the appearance of the network of painless swollen veins around the belly button.
हम्म बिल्कुल, बेली के इर्द गिर्द जो प्रोमिनेंट वेन नज़र आ रहे होते हैं, मैंने आपको बताया ना वो वेन जो कि
नजर आते होते हो।
Swollen veins.
हाँ।
नज़र आ रहे होते हैं, तो इसको हम प्रोमिनेंट वेन मतलब कैपेट मेडूसा कहते हैं मेडिकल टर्म में। पल्सेशन विजिबल्स हो गए, पेरिस्टालसिस विजिबिलिटी देखते हैं कि पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो है वो कंटिन्यू है या नहीं। इसके साथ साथ पिगमेंटेशन देखते हैं जो कि हमारे साथ क्यूलिन साइन है, ठीक है, पिगमेंटेशन जिसकी वजह से स्किन कलर जो है वो एबनॉर्मल हो जाता है अगर एबनॉर्मल पिगमेंटेशन हुई हो, तो इसको हम क्यूलिन साइन भी कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है हम इंस्पेक्शन के दौरान जब एब्डोमिनल इंस्पेक्शन हम कर रहे होते हैं ना, तो उस दौरान हम ये सारी चीज़ें नोट डाउन करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें मुख्तलिफ़ कंडीशन आपको दिए गए हैं। ये नॉर्मल जो एब्डोमेन होता है, नॉर्मल एब्डोमेन आपको बिल्कुल ऐसे नज़र आएगा, ये नॉर्मल एब्डोमेन होता है, ठीक है। जो फूला हुआ एब्डोमेन होता है तो वो बिल्कुल ऐसे नज़र आएगा, ठीक है। इसी तरह से एम्बेलिकस इवर्जन जो कि एम्बेले जो नोवा नोवेल होता है वो बाहर की तरफ निकला हुआ होता है, इसको एम्बेलिकस इवर्जन कहते हैं। इवर्जन मतलब बाहर की तरफ निकला निकलना। इसी तरह से स्ट्राई जो कि आपको एब्डोमेन पर निशानात नज़र आएंगे, देखिए आप देख सकते हैं ना, इसको स्ट्राई कहते हैं। और लीजन एब्डोमेन
सर ये स्ट्राई ग्रेविडेरम होता है, ये प्रेगनेंसी में होता है और ये एक सीधी लाइन होती है।
हम्म अच्छा अच्छा ये सीधी लाइन इसको स्ट्राई कहते हैं।
सर ये सीधी लाइन है जो अम्बिलिकस के नीचे और ऊपर जो है ये स्ट्राई ग्रेविडेरम सर ये प्रेगनेंसी में बहुत प्रोमिनेंट पे एब्डोमेन पे नज़र
बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी हाँ जी, ये जो स्ट्राई है इस
तो लीनिया अल्बा कहते हैं।
आता है।
अच्छा जी, तो इसका क्या मतलब होता है?
आप गलत बोल रही हैं, उसको लीनिया अल्बा कहते हैं।
इसका कोई ख़ास मतलब होता है? आपको जो दूसरी साइड पर एब्डोमेन नज़र आ रही है, जिस पर आपको निशानात नज़र आ रहे होंगे रेडिश, तो इसको क्या कहते हैं? लीजन कहते हैं। तो ये एबनॉर्मल कंडीशन है जो कि इंस्पेक्शन के दौरान हम एब्डोमेन में क्या करते हैं, नोट करने की कोशिश करते हैं। अच्छा जी, surface anatomy of for assessment. Surface anatomy assessment के लिए हम पूरे जो एब्डोमेन होता है उसकी हम क्या करते हैं, सरफेस को हम क्या करते हैं, चेक करते हैं, ठीक है। सो जो पूरा स्ट्रक्चर है उसको हम क्या करते हैं, देखते हैं, उसकी साइमेट्री को देखते हैं, किसी किस्म की एबनॉर्मेलिटी हो उसको हम क्या करते हैं, नोट डाउन करने की कोशिश करते हैं।